हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो के अंदर बात करेंगे लेटेस्ट Xiaomi dot U ROM की, जो कि बेस्ड है MIUI 13 के stable update के ऊपर। और आपको पता होगा जब चाइना के अंदर MIUI 13 का अपडेट कोई भी आता हो तो उसके बाद में यहाँ पर जो है Xiaomi dot U का भी अपडेट या फिर रोम आ जाती है, जिसको मैंने यहाँ पर इंस्टॉल अभी कर रखा है Mi 11X या फिर Poco F3 के लिए। एक क्विक रिमाइंडर दे देता हूँ, जो MIUI 13 का चाइना stable ROM है ना, उसके रिगार्डिंग वीडियो मैंने चैनल पे डाल दिया है। अगर आपने बाई चांस मिस कर दी हो तो उसको आई बटन के अंदर जाके चेकआउट कर सकते हो, वहां पे लिंक आपको मिल जाएगा। एंड आप सब्सक्राइब करो, मैं आपको लेके चलता हूं सीधा my device page के ऊपर। My device के अंदर आपको जो है MIUI 13 का कलरफुल लोगो मिलता है। सेम चीज आपको यहाँ पर मिल जाती है इसके अपडेटर के अंदर। सो ये चीज सेम है चाइना रोम वाली। व्हाट्स न्यू के अंदर यहाँ पर नो इन्फो अवेलेबल शो करता है। ऑल स्पेक्स के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो है आ, काफी सारी चीजें मिसिंग मिलेंगी। जो है डिस्प्ले सेक्शन के अंदर कैमरा क्रैश करेगा और आपका जो यहाँ पे सीपीयू क्लॉक स्पीड है वो 2.75 गीगाहर्ट्ज़ होगा। तो ये सब चीजें आपको यहाँ पर भी मिल जाते हैं। इसको फिक्स करने के लिए आपको जो है ये ऊपर आई बटन के अंदर एक गाइड देखने को मिल जाएगा, उसको फॉलो करना। रूट के थ्रू आप सभी फीचर्स को इनेबल कर सकते हो MIUI 13 Android 12 के ऊपर। और आपका Android 12 का सपोर्ट मिलता है और उसके साथ एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल आपको दिसंबर 2021 से अपडेटेड मिलेगा। MIUI version same है 13.0.2 और पर्फ का कर्नल यहाँ पर सेम यूज किया गया। बात करेंगे फीचर्स की। सबसे पहले वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आपको जो सुपर लाइव वॉलपेपर्स हैं इनके अंदर ऐसे कोई चेंज तो नहीं मिलता, बट जो सुपर लाइव वॉलपेपर्स हैं सबके सब आपको प्री इंस्टॉल्ड मिलते हैं एंड बाकी सभी सेम है। बैक आ जाते हैं तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरा वर्किंग है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। डिस्प्ले के अंदर ये ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं जिसको मैंने इनेबल किया है। MIUI 13 का फॉन्ट आपको मिलता है। नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर आप लेटेस्ट वाला APK install कर सकते हो, आपका ये अपडेट हो जाएगा जो कि मैं अभी यूज कर रहा हूँ, कोई दिक्कत इसके साथ में भी आपको नहीं आएगी। बट रोम के अंदर जो है बीटा वाले कुछ चेंजेस आपको मिलते हैं लॉन्चर के अंदर, वो मैं आपको बताऊंगा। बट आप इसको यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो। ये आपका बाय डिफॉल्ट जो है आपको ओल्ड वाला 12.5 वाला कंट्रोल सेंटर देखने को मिलेगा। होम स्क्रीन के ऊपर आते हैं तो ये वाला सिस्टम लॉन्चर MIUI 13 के अल्फा स्टेज का लॉन्चर आपको मिलता है, जिसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है don't show text. इसको इनेबल करते ही आपको ये कुछ इस तरीके से आइकन्स देखने को मिल जाते हैं एंड जो टेक्स्ट है वो गायब हो जाता है और जो पैडिंग है ना वो भी थोड़ी सी चेंज हो जाती है। उसके बाद अगर आप देखोगे होम स्क्रीन लेआउट आपको सिक्स क्रॉस सेवन तक मिल जाते हैं। आइकन्स के अंदर आपको ये वाला लेआउट देखने को मिलता है। यहाँ पर शो सजेशन का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा और अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स का भी ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है। सिस्टम नेविगेशन भी आपको मिल जाता है जो कि आप चेक कर सकते हो। माइनस वन स्क्रीन के अंदर आपको वही ओल्ड वाला जो है यहाँ पर MIUI 12.5 वाला जो है एवॉल्ड देखने को मिलता है, तो आप इसको भी यहाँ पर यूज कर सकते हो। एंड सेटिंग्स यहाँ पर भी रीस्टार्ट होती है जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक मेरा प्रेजेंट था, जब मैंने वो गाइड यहाँ पे फॉलो नहीं किया था तब भी फेस अनलॉक प्रेजेंट था, बट चाइना रोम के अंदर मिसिंग था। सेफ्टी एंड इमरजेंसी का ऑप्शन है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन है एंड यहाँ पर सिक्योरिटी वाला सेक्शन आपको नहीं मिलता जो कि चाइना रोम के अंदर है। उसके बाद बैटरी सेवर के अंदर सभी प्रोफाइल्स हैं, टेम्परेचर और चार्जिंग टाइम आपको मिल जाता है, ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग का ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है।
एडिशनल के अंदर आपको मेमोरी एक्सटेंशन वर्किंग मिल जाता है। देन स्पेशल फीचर्स के अंदर आते हैं स्मार्ट टूल बॉक्स जो कि साइड बार हो चुका है, इसको आप इनेबल कर सकते हो। फ्लोटिंग विंडोज है, सेकंड स्पेस है, MIUI lab के अंदर कोई भी चीज़ अभी ऐड नहीं की गई और लाइट मोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि Xiaomi dot U की ओर से आपको सभी चीज़ें जो है आप बोल सकते हो थोड़ी मॉडेड मिल जाती है। छोटा सा फिक्स बताता हूँ, अगर आपके यहाँ पे फोन के अंदर जो है मीडिया वगैरह अगर आप यहाँ पे यूज कर रहे हो, कोई वीडियो देख रहे हो यूट्यूब के ऊपर या फिर कोई जैसे नॉर्मली कोई वीडियो देख रहे हो तो वो स्टक हो जा रही है ना, तो इसका फिक्स बता देता हूँ। आपको सिंपली जाना है गूगल ऐप के अंदर, उसके बाद प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, देन सेटिंग के अंदर जाना है एंड आपको जाना है वॉइस के ऊपर। वॉइस के ऊपर क्लिक करते हैं वॉइस मैच और इसको आपको जो है ऑफ कर देना है। अगर आप इसको ऑन करोगे तो आपको यहाँ पर जो है वीडियो आपकी स्टक होगी, जो भी मीडिया आप यहाँ पे यूज करोगे ना सबके अंदर आपको प्रॉब्लम आएगी। तो ये एक आपको बग मिल जाता है Xiaomi dot U ROM के अंदर, बट फिलहाल कोई बग यहाँ पे प्रेजेंट आपको नहीं मिलेगा, इसको आप ऑफ कर देना, आपका वर्किंग रहने वाला है। अब आते हैं ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड के ऊपर, तो देख सकते हो कुछ ऐसी आपको स्पीड देखने को मिल जाती है ऐप ओपनिंग क्लोजिंग की, और 120 हर्ट्ज यहाँ पे काफी अच्छे से वर्क करा है, कोई मेरे को दिक्कत वगैरह नहीं आ रही। एंड बाय डिफॉल्ट तो आपको Mi 11X के ऊपर नहीं मिलेगा, तो इसको आपको इनेबल करना पड़ेगा। ये चीज़ आप देख सकते हो, जो एनिमेशन है वो यहाँ पर काफ़ी स्मूथ है। जस्ट मेरे को चेक करना है कि यहाँ पे जो रैम मैनेजमेंट है वो इंप्रूव्ड है या फिर जो है उससे भी घटिया आपको मिलता है। तो आप देख सकते हो कुछ ऐसी आपको यहाँ पे स्मूथनेस इतने ऐप्स के अंदर मिल जाती है। सो वन बाय वन सबको ओपन करते हैं। स्मूथनेस काफ़ी अच्छी है एंड यहाँ पर कोई आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा स्मूथनेस के साथ में। एंड थोड़ा सा लैग फील हुआ था मेरे को कैमरा के साथ में, बट जो रैम मैनेजमेंट है ना वो भी मेरे को काफ़ी एक्सीलेंट लग रहा है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, जस्ट थोड़े से ऐप्स आपके रीस्टार्ट होते हैं, बट हाँ काफ़ी अच्छा रैम मैनेजमेंट है, काफ़ी अच्छी स्मूथनेस मिल जाती है, एनिमेशंस काफ़ी स्मूथली आपके वर्क करते हैं। और स्टॉक कैमरा के ऊपर आए तो स्टॉक कैमरा आपको ये वाला देखने को मिलेगा, वीडियो आप फोर के थर्टी एफ पी एस के ऊपर रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड सेटिंग के अंदर चलते हैं तो सेटिंग के अंदर आपको जो है प्रिजर्व सेटिंग्स का ऑप्शन है, एंटी बेंडिंग मोड है, ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन है जो कि आप यूज़ कर लो। एंड पोर्ट्रेट आपका वर्किंग है, इधर आप देखोगे तो आपका 48 मेगापिक्सल एंड बाकी सभी मोड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब आते हैं डिवाइस के सर्टिफिकेशन के ऊपर। आपका जो डिवाइस है बाय डिफॉल्ट सर्टिफाइड मिलता है, विदाउट रूट आप यहाँ पर बैंकिंग ऐप्स यूज कर सकते हो। और डीआरएम इन्फो के अंदर आपको वाइड वन एल वन मिल जाता है जो कि ऑलरेडी प्रेजेंट था चाइना रोम के। फाइव के ऊपर जो स्कोर्स है ना, सिंगल कोर के ऊपर 940 है एंड मल्टी कोर स्कोर है 3012 के। एंड अगर आप देखोगे सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ सेम 10 मिनट तक यहाँ पर रन किया था। एवरेज जीआईपीएस है two lakh twenty nine thousand के आसपास और मैक्सिमम है टू लैख थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास और 93% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल करता है। चार्जिंग के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, चार्जिंग स्पीड काफी अच्छी है। बैटरी कंजप्शन की बात करें सो बैटरी कंजप्शन मैंने जितना यूज किया मेरे को काफी अच्छा लगा, काफी डिसेंट सा आपको मिल जाता है। एंड जो आइडल ड्रेन था ना वो वन परसेंट के आसपास ही मेरे को मिला है। सो वन परसेंट ओके है, कोई वैसे प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो मैं बैटरी कंजप्शन थोड़ा डिसेंट ही बोलना चाहूंगा, ज़्यादा ग्रेड भी आपको बैटरी कंजप्शन यहाँ पे नहीं मिलता, जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और नॉर्मल यूसेज के ऊपर मैक्सिमम जो आपको एक्टिव ड्रेन मिलेगा वो फोर्टीन परसेंट पर आवर के आसपास है।
रही बात गेमिंग की, तो गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पर भी काफ़ी कमाल की आपको मिल जाती है। टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली, कोई हीटिंग इशू मैंने फेस नहीं किया। एंड उसके साथ में जो आपको सेंसिटिविटी मिलती है ना, जो काफ़ी कमाल की है। अगर आप यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड वगैरह यहाँ पे इनेबल कर लेते हो गेम टर्बो के अंदर, तो आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी गेमिंग के साथ में। एंड लिटरली कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अगर आप एक हार्डकोर गेमर भी हो ना, तो आप डेफिनेटली इस रोम को फ्लैश कर सकते हो, गेमिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।